To watch exciting reviews and unboxings of precious metals in India, click subscribe and do not forget to hit the bell icon for notifications. नहीं हैं या अभी आप recognize नहीं कर पा रहे हैं और आप confused हैं तो इस वीडियो को जरूर देखें क्योंकि मुझे एक सब्सक्राइबर ने बहुत पहले पहले पूचा था कि वाइट गोल्ड सिल्वर और प्लाटिनम में क्या डिफरेंस है वो थोड़े खुद कन्फ्यूज हो ग आप लोग नहीं देख पाते या नहीं पहचान पाते कि इसमें से कौन सा मेटल कौन सा है तो वो confusion मैं clear करूंगा आज इस वीडियो में तो शुरू करते हैं हम अपनी वीडियो वाइट गोल्ड से तो वाइट गोल्ड यूजूली जूलरी में यूज होता है जैसे आप अभ की वर है son ney Tut facility बनाने के लिए कि या होता है घि पर गोल्ड जो ट्वर करेट की लिए वह यूस किया जाता है और उसमें भॉत सारे मेटल डाते उनके ऐ्लॉइंड में कौन से मेतल आगे आपका ज्ञेंक आ गया हापका लेडियम आ इसलवर आगया और आपका निकला इन सब को मिलाने के बाद एक लियर डाली जायाती है रोडियम की यह बन जाता है आपका वाइट गोल्ड प्योर गोल्ड जो होता है इतना स्ट्रॉंग नहीं होता जिससे मैंने पहले बताया है जूलरी आपको स्ट्रॉंग चाहिए क्योंकि आपको डेली यूज करनी है तो प स्ट्रॉंग टाइप के आपको वाइट गोल्ड मिलेंगे जो मार्केट में इजली अवेलेबल है स्टार्ट करते हैं हम 10 कैरेट से तो 10 कैरेट यानि कि वह 41.7 परसेंट प्योर है 417 फाइनस उसमें 58.3 परसेंट इंप्योरिटी है अब आप देख लो 41.7 परसेंट उसमें 24 कैरेट गोल्ड या प्योर गोल्ड है लेकिन 58.3 परसेंट इंप्योरिटी है सेकेंड आता है हमारा 14 कैरेट गोल्ड वह 58.3 परसेंट प्योर होता है और 41.7 परसेंट उसमें मिलावत यानि की इंप्योरिटी होती है थर्ड आता है हमारा 18 कैरेट वाइट गोल्ड वह 75 परसे है और उसमें 25% impurity होती है एक बर हम चेक कर लेते हैं जो सामने white gold है ये कौन सा है चुछ कि देखने से तो नहीं हम पैचान पाएंगे easily कि कौन सा है unless हम उसके initials पढ़ लें तो I think अब आप लोगों को को यह visible होगा इसमें 18 Karat liedют और उसके साथ में 0.16 Karat भी लिखा है तो आपको पता है जो GB होती है वह केवले करेटसे होती है और इसमें 18 全 वीच गोलड यूजह कर गया है और इसका जो डाइमंड है वह 0.16 0.16 karat का है यह जो diamond इस पर लगे हैं यह VVS quality के हैं यानि की very very small और इसका जो purity है 0.16 karat है with a C, एक तरीके से उनका weight मान लो और उनका purity मान लो VVS diamonds को काफी रेर मान जाता है, जैसे मैंने पहले बोला था white gold जो होता है usually jewelry में use होता है, rings, necklaces इन सब में, अब आप सोच रहे कि 18 karat जो होता है सबसे purest white gold है, लेकिन वो सबसे महंगा मिलता है और वो सबसे weak होता है, purity अगर जाधा होगी तो weakness भी जाधा होगी, यह मैंने gold के लिए भी बोला था और यह चीज मैं white gold के लिए भी बोल रहा हूँ, 10 karat gold जो है वो सबसे जाधा use करते हैं लोग, इसलिए क् कि वो strong होता है और वो सस्ता भी होता है और उसमें लोगों को white gold का जो उनकी इच्छा होती है लेने की वो भी पूरी हो जाती है, 14 karat भी बहुत लोग लेते हैं, वो इसलिए लेते हैं क्योंकि वो medium में आता है, price में भी और उसकी strength में भी, लेकिन एक चीज बहुत important है, 10 karat क जो white gold होगा, उसमें impurity 58.3% है, यानि 58.3% मिलावट है, उस मिलावट में आपका nickel भी आता है, और nickel जो होता है बहुत लोगों को allergy दे देता है, तो इसलिए बहुत सारे लोग क्या करते हैं, 10 karat और 14 karat को छोड़के 18 karat का gold उठा लेते हैं, क्योंकि उसमें nickel की मातरा कम होती है, और उसमें allergy के chance सबसे कम होते हैं, तो अगर आपको white gold चाहिए और आपको nickel से allergy है, तो please 18 karat का white gold ही लें, अब बात करते हैं इसके tarnish की, क्या ये tarnish करता है, देखो आपको पता है कि gold tarnish नहीं करता, लेकिन obviously जब gold में impurity डाल देते हैं, nickel, silver, तो tarnish करने का option एक बन जाता है तो अगर आप इसको देखेंगे, तो काफी तरह से तो ये white दिख रहा होगा आपको, ये gold यहां से white दिख रहा होगा, लेकिन यहां देखो, ये आपको yellow दिख रहा है, ये yellow हो चुका है, तो सबसे बड़ी बात white gold की ये है, कि वो tarnish नहीं करता, लेकिन वो yellow पढ़ जाता है बहुत लोग complain करते हैं, और इसको ठीक करने के लिए आपको juror के पास जाना पड़ेगा, और वो ही उसे polish करेगा, ये उसे restore करेगा, ये इसलिए yellow पढ़ जाता है, क्योंकि इसकी जो outer layer होती है, उसमें rhodium डलता है, तो ये एक reason है, ये white से yellow हो जाता है, अब हम बढ़ते हैं कि ये white gold है या platinum है, अब हम बात करते हैं इसकी purity या fineness की, आपको पता है gold में जो purity होती है, वो carrots में होती है, लेकिन silver और platinum में ऐसा नहीं है, वो K वाले carrots से नहीं चलता, वो सिर्फ fineness से जाना जाता है, तो अगर मैं purity बोल रहा हूं तो समझ जाना, मैं fineness की बात कर रहा हूं अगर आपको jewelry खरीदनी है, यानि कि आपको rings wings खरीदनी है, platinum की, तो वो 950 fineness में आता है, 950 fineness यानि कि 95% pure और 5% impurity, तो वो काफी healthy है, white gold से तो जादा healthy है, लेकिन अगर आप coins and bars लेना चाहते हैं, जैसे ये bar, तो वो उसकी fineness होती है, 999 से शुरू, 999 plus कहते हैं, क्योंकि क काफी international countries में, वो 999.9 fineness में भी आपको platinum मिल जाएगा, लेकिन white gold में आपको coins and bars नहीं मिलेंगे, सिर्फ आपको platinum, silver, gold सब में मिल जाएगा, लेकिन white gold में आपको नहीं मिलेंगा, platinum का एक बड़ी बात है कि platinum जो metal है, वो हमारे gold और silver, दोनों से dense है metal, और जो densest metal है, सबसे जो भारी metal कहा जाता है, वो osmium है, अब आप सोच जोंगे density से क्या मतलब है मेरा, density से मेरा मतलब यह है, अगर मैं यह same ring बनवाना चाता हूँ, platinum से, तो मुझे platinum की जादा जरूरूत पड़ेगी same ring बनाने में, यह होता है हमारे density, और सबसे बड़ी बात platinum की यह है कि वो tarnish नही हो अभी तक कैसे shine कर रहा है, जैसे अभी showroom से लेकर रहा है, तो यह चीज platinum की बहुत बड़ी बात है, platinum का जो chemical symbol है हमारा PT है और जो उसका atomic number है, वो 78 है, इसलिए आपने देखा होगा कि platinum को लोग बहुत प्रिफर करते हैं wedding rings में, क्योंकि उसकी purity अच्छी है, उसकी finest अच् लग रहा होगा, बिल्कुल white gold और अब platinum की तरह लग रहा है, अब इसका कैसे difference आजाता है jewelry और coins में, तो देखो, silver का जो chemical symbol है, वो है AG और इसका atomic number है, वो है 47, अगर आप silver को jewelry में खरीदना चाते हैं, jewelry के form में, rings या chains में, तो 92.5% purity में आता है, यानि कि 925 finest, उसमें सिर्फ 7 1.5% impurity होती है, लेकिन अगर आप coins and bars लना चाते हैं, तो 900 finest से शुरू होती है, यानि कि 90% pure, जो most commonly हम silver खरीते हैं, coins and bars या investment के लिए वो 999 plus होते हैं, 999 के या 999.9 के, तो ये है हमारा difference jewelry और bullion में, लेकिन क्या ये tarnish करता है, जी हाँ, silver tarnish करता है, लेकिन वो react करता है sulfide से, sulfur से, जो कि air में present होता है, पहले मैंने वीडियो में बोला था कि वो air से react होता है, और इसलिए वो उसका रंग yellow पढ़ दाता है, लेकिन ऐसा नहीं है, air में sulfur होता है, sulfur dioxide, तो उस sulfur dioxide से हमारा silver करता है react, और उसमें yellow darkish layer form हो जाती है, अगर इस coin को मैं पीछे से दखाऊं, तो आ अभी जो हमारे यहाँ air में sulfur है, वो उससे react कर रहा है, और उसके वज़े से यह layer आ चुकी है, जैसे मैंने आप लोगों को बताया था, कि platinum की density सबसे ज़्यादा होती है, उसी साब से मैं आपको बता दूँ, gold की density होती है कम platinum से, लेकिन होती है ज़्यादा silver से, तो इन सब मे को पहचानना है कि कौन सा metal कौन सा है, तो देखो, white gold जो होगा, over the time, थोड़ा yellow पढ़ना शुरू हो जाएगा, चाहे वो 10 karat हो, 14 karat हो, या 18 karat हो, ये 18 karat की ring भी हो गई है धीरे धीरे yellow, अगर ये 10 karat की ring होती होती है, तो बहुत जल्दी ही yellow हो जाती है, और बहुत ही ज़ क्योंकि ये tarnish कर गया है, जो की sulfur dioxide से reaction हुआ था, silver का, अगर मैं platinum की बात करूँ, तो देखो, ये good as new है, ऐसे ही चमक रहा है, पिल्कुल pure gold की तरह, अगर आप लोगों को कोई doubt है, कि मैं silver और platinum में से आप लोगों को गलत बता रहा हूँ, तो एक बार मैं आप लोगों के certificate of authenticity दिखा देता हूँ, उससे आपको यकीन हो जाएगा, कि platinum जो आपको दिख रहा है, वो platinum ही है, और जो आपको silver दिख रहा है, वो silver ही है, ये रहा हमारा essay card, इस छोट इसे platinum बार का, यहाँ पर आप देख सकते है, RSBL का ये coin है, RSBL coins जो company है, और fineness देको PT 999 plus, and हमारा नीचे द बात करता हूँ, देखो 2015 में लिया था ये, जेव परल्स का silver coin है, 10 gram, इवन तो ये 20 gram वाला है, ये certificate दूसरे वाले का है, लेकिन silver purity आप देख लो 9.90, यानि कि 999.0, तो ये थी एक brief वीडियो जिसमें मैं आप लोगों को बता सकूं, platinum, white gold और silver का difference, आप लोग अब discussion के लिए, और जो दूसरा है, वो gold, silver, उन सब के price, charts और normal discussions के लिए, अगर आप लोगों को वो group enter करना है WhatsApp का, तो नीचे description में दी गई लिंक को click करें, अगर आपको deal वाले group में join करना है, तो वहाँ join कर सकते हैं, अगर आपको सिर्फ discussion वाले group में रहना है, आप वहाँ भी आ सकते हैं, अभी मैं थोड़ा active नहीं हूँ, इवन दो उसमें users दीर दीर आ चुके हैं थोड़े से, so sorry about that, हम active होईंगे थोड़े time में, and deals and discussions में हम full swing में करेंगे, अगर आप लोग मुझे social media channels पर follow करना चाहते हैं, तो नीचे description में link दी भी है, वरना आप मुझे follow कर सकते हैं and कोई भी query होगी, आप नीचे comment भी कर सकते हैं, अगर आप लोगों को background में ये जो bookmark दिख रहा है, वो अच्छा लगा है, तो वो actually मेरे cousin ने बनाया है, वो एक artist है, तो ये उनकी website भी होगी, and shoot up by Rahul Rattu, custom made, आप उनको check out कर सकते हैं, अगर आपको ये अच्छा लगा, अग अपने कुछ नया सीखा, तो please इस वीडियो को like करें, comment करें, subscribe करें, और bell icon को click करें, notifications के लिए, thanks for watching.